इनके ओर से मैं Union Bank of India और बाकी बैंक कस्टमर को सचेत और जागरूट करना चाह रहा हूं कि Union Bank of India के कस्टमर को WhatsApp पर एक मेसिज आ रहा है जिसमें APK लिंक आ रही है वो लिंक पर क्लिक करने के बाद उनका Mobile Banking और Internet Banking का Access Fraud Source को मिल रहा है और उससे उनका Financial Laws हो रहा है इससे बशने के लिए मैं सभी को आवान और सशित करना चाहूंगा कि आप WhatsApp या किसी लिंक को आप क्लिक मत कीजिए उसको विदाउट वेरिफाई किये उसको लिंक नहीं क्लिक नहीं करना है और आपको कोई भी मेंसे जाता है तो आप आपकी बैंक से वेरिफाई कर सकते है और आपके साथ अगर Financial Crime हुआ है तो आप 1930 इस नंबर पर आपकी Complain दर्ज कर सकते है या आप नजदी की Police Station या Cyber Police Station में आके आपके Complain दे सकते है इससे बचने के लिए आपको WhatsApp की एक सेटिंग करना है WhatsApp की सेटिंग में जाकर उसमें डेटा एंड स्टोरेज के बाद जो अटो मीडिया डाउनलोड है वो वाइल रोमिंग, वाइल यूजिंग डेटा, वाइल यूजिंग وाइफाइ इसको सभी को आपको अंक्लिक करना है images, video और documents और जो भी है उसको आपको अंक्लिक करके वो सेटिंग OK करके उसको सेट कर देना है दन्यसवाज जहिई